हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10th का Jac board 2023 का जो एग्ज़ाम है उसके सोशल साइंस यानी सामाजिक विज्ञान के टॉप 20 सवालों को ट्रिक से याद करने वाले हैं, क्योंकि समय बहुत कम बचा है आप लोगों का और आप लोगों का अब जो भी उम्मीद है objective से जुड़ गया है, क्योंकि सब्जेक्टिव में काफ़ी पोर्शंस उसका काफ़ी बड़ा होता है और कहाँ से क्वेश्चन आएगा ये आप लोगों को भी पता नहीं होता, ये आपको क्या किसी को भी पता नहीं होता है। लेकिन objective सवाल घूम फिर के वहीं पे आता है। Objective सवाल को जो पूछने का दायरा है वो सीमित होता है। अगर आप कुछ क्वेश्चन अगर आप याद करके जाते हो, अगर 1000 क्वेश्चन भी आप याद करते हो तो मुझे लगता है कि 40 में 30 क्वेश्चन आप कंप्लीट करके आओगे। ठीक है, तो ये एक ऐसा पोर्शन है जहाँ से आप पास कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। तो देखिए, सबसे पहला सवाल आपके यहाँ पर आ गया, रिंडर पेस्ट क्या था? ठीक है, ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा क्योंकि एग्जाम का समय है, रिवीजन का समय है। अगर अभी भी आप ऑप्शन पे डिपेंड कर रहे हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। रिंडर पेस्ट क्या था? सही जवाब हो जाएगा आपका पशु रोग। रिंडर पेस्ट क्या था बाबू? पशु रोग था। ठीक है, अब यहाँ पे देखो रिंडर से हो जाएगा रेनडियर। क्या हो जाएगा? रेनडियर। रेनडियर एक हिरन होता है और आप लोगों को पता है कि वह इंसान नहीं है। कौन है बाबू? पशु है। क्या है? पशु है। पशु से पशु रोग याद हो जाएगा आपको। चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल है, अमेरिका की खोज किसने किया था? अमेरिका की खोज किसने किया था? इसका जवाब आपको बताना है। सही जवाब हो जाएगा कोलंबस ने। किसने किया था? कोलंबस ने। अमेरिका की खोज किसने किया था? कोलंबस ने। अब आपको एग्ज़ाम आप लोगों का बस 2-3 दिन के बाद एग्ज़ाम हो जाएगा, तो आप लोग यहाँ पे याद रखो ना कि आपको हम अमेरिका ले जा रहे हैं घुमाने के लिए, कहा किस पे? बस पे बैठा के। किस पे ले जा रहे हैं? बस पे बैठा के। ठीक है, किस पे ले जा रहे हैं? बस पे बैठा के। बस इतना याद रखना, आपका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखो क्या है। अगला सवाल है, आर्थिक महामंदी की शुरुआत किस देश से शुरू हुई थी? तो आर्थिक महामंदी की जो शुरुआत है वो किस देश से शुरू हुई थी? यदि आपका जवाब है आपका अमेरिका, तो बिल्कुल सही जवाब है। आर्थिक महामंदी की शुरुआत अमेरिका से शुरू हुई थी। तो भैया महामंदी की जो मार होती है, महामंदी का मतलब समझते हो? महामंदी हो जाना, मंदी छा जाना, लॉस होना, मार्केट में बिक्री ना होना। तो मार्केट में किसका पूंजी रहता है? पूंजीपतियों का, अमीर लोगों का पूंजी फंसा होता है मार्केट में। गरीब का क्या है भैया, गरीब तो सूखी रोटी भी खा के सो जाएगा, फंसेगा कौन? अमीर। तो आर्थिक महामंदी की शुरुआत किस देश से शुरू हुई थी? अमेरिका से हुआ था। अमीर से अमेरिका याद रखिएगा। महामंदी से पहले कौन जुड़ेगा? अमीर लोग जुड़ेगा भाई। गरीब का क्या है, गरीब तो अच्छा से एक चादर ओढ़ करके भी सो जाएगा। अगला सवाल देखिए क्या है, संयुक्त राष्ट्र संघ के 5 देशों को कौन सा विशेष अधिकार प्राप्त हो गया था? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के 5 देशों को कौन सा विशेष अधिकार प्राप्त है? सही जवाब हो जाएगा आपका वीटो, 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 वीटो का अधिकार प्राप्त है। 5 देशों को कौन सा अधिकार प्राप्त है?
वीटो का अधिकार प्राप्त है। अगर आप ध्यान से देखेंगे वीटो में यहाँ पे आपको पाँच दिख रहा है भैया, टो जो बना है ये देखो, ये पाँच है, उल्टा पाँच, इसी में आपका आंसर है, इसी में आपका आंसर है। ध्यान से देखना, वीटो, वीटो का मतलब होता है मैं मना करता हूँ, और ये पांच देशों को अधिकार प्राप्त है, वो कोई भी चीज़ में विश्व में हस्तक्षेप कर सकता है, किसी भी चीज़ को रोक टोक कर सकता है। ठीक है, चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल है हमारा, आलू का आलू का अकाल किस देश में हुआ था? काल नहीं होगा भैया, अकाल हो जाएगा, स्पेलिंग गलत हो चुका है, अकाल हो जाएगा। ठीक है, आलू का अकाल किस देश में हुआ था बताइए? सही जवाब हो जाएगा आपका आयरलैंड में। आलू का अकाल आयरलैंड में हुआ था भैया। ओ से आलू, ओ से आयरलैंड, ओ से आलू, ओ से आयरलैंड, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। नेक्स्ट सवाल देखिए क्या है, जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश जो दिया था वो दिया था जनरल डायर ने। किसने दिया था भैया? जनरल डायर ने दिया था। ठीक है, तो जनरल डायर ने इसको दिया था। अब यहाँ पे देखो भैया, इसका ट्रिक लगाने का कोशिश करते हैं। तो ये जो जनरल था ना, ये डायन की तरह था। डायन एक ऐसी चीज़ होती है ना, वो किसी को बख्शती नहीं है, सबको खा जाती है। तो डायन के जैसा था ये जो जनरल था ना, ये डायन के जैसा था। एक साथ निहत्तों पर गोली चलवा दी इसने और सभी को मार डाला। ठीक है, चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल है हमारा, स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे, किसने कहा था भैया बता दो? स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे, ये बात कही थी बाल गंगाधर तिलक ने। किसने कहा था? बाल गंगाधर तिलक ने। अब देखो क्या होगा, हम कह रहे हैं ना, हम कह रहे हैं स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे। तो एक मैंने प्रतिज्ञा ले ली, फिर आप कहोगे कि ठीक है प्रतिज्ञा ले ली तो एक तिलक लगा लो, क्योंकि तिलक लगाने के बाद ही इंसान जो है अपने उम्मीद पर जो है खरा उतरता है और आगे लड़ने के लिए बढ़ता है। तो देखते हो कि जब कोई हमारा फौजी साथी हो या जंगी साथी हो, जब कोई जाता है जंग पे लड़ने के लिए तो उसे क्या लगाया जाता है? तिलक लगाया जाता है। तो स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे लेकर ही रहेंगे, लेकर ही रहेंगे, तो उसको तिलक लगाकर ही लेना है। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं भाई। अगला सवाल है, ब्रिटिश सरकार ने कैसर हिंद की उपाधि किसे किसे सम्मानित किया था? तो ब्रिटिश सरकार ने कैसर हिंद की उपाधि से सम्मानित किया था महात्मा गांधी को। किसे सम्मानित किया था? महात्मा गांधी को सम्मानित किया था। भैया कैसर ए हिंद, हिंद का कोई कैसर हो जाएगा, कैसर का मतलब बुलंदी, हिंद का बुलंदी कौन है भैया? महात्मा गांधी जी हैं। कौन है? महात्मा गांधी जी हैं। ठीक है, अगले सवाल पे आते हैं, संथाल विद्रोह का नेता कौन था? संथाल विद्रोह का नेता कौन था बताइए? सही जवाब हो जाएगा इसका सिद्धू और कान्हू। संथाल विद्रोह का नेता कौन था? सिद्धू और कान्हू। ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों को। तो भैया संथाल लोग ना, आप ट्रिक से याद करा रहे हैं आप लोगों को, संथाल लोग ना क्या थे? सीधा थे, सीधा थे, काना थे। उसको ना सीधा का मतलब एकदम बिल्कुल सुस्त, कान्हा का मतलब मतलब कुछ भी अगर देख रहा है गलत होते हुआ तो वो मतलब कि अंधा हो जाएगा, ठीक है। तो संथाल लोग को वो क्या समझते थे अंग्रेज लोग? सीधा और काना समझते थे। बस इसने क्या किया, विद्रोह कर दिया एक दिन। कितना बर्दाश्त करेगा ये, सब दिन को सीधा और काना बन के थोड़ी रहेगा, एक ना एक दिन तो विद्रोह करना ही होगा ना, तो विद्रोह कर दिया। क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन पे देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर टेन आपसे कि गांधी जी को पहली बार राष्ट्रपिता कहकर किसने संबोधित कर दिया था? तो गांधी जी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था सुभाष चंद्र बोस ने। किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। भैया सबका पिता वही होगा जो बॉस होगा। कौन होगा? जो बॉस वो कहलाता है ना, वो सबका पिता भी होता है, ठीक है। तो सबका पिता कौन होगा? बॉस होगा। बॉस से बोस, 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 याद रखिएगा, सुभाष चंद्र बोस। नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन की समाप्ति किस घटना से हुई थी? असहयोग आंदोलन की समाप्ति किस घटना से हो गई थी? तो ये हुआ था चौरी चौरा कांड से हो गया था। क्या हुआ था इसमें जानते हो? असहयोग आंदोलन, गांधी जी असहयोग आंदोलन चला रहे थे, उसके बाद चौरी चौरा कांड हो गया। चौरी चौरा जो है एक थाना पुलिसकर्मी, मतलब एक थाना क्षेत्र था वहाँ पे, वहाँ पे इन लोगों ने आग लगा दिया। गांधी जी को बहुत जो है तकलीफ हुई, क्योंकि गांधी जी अहिंसा के पुजारी थे ना, वो अहिंसा के रास्ते पे चलते थे, वो हिंसा नहीं चाहते थे। इन लोगों ने क्या किया था, जो इनके साथी थे, इन लोगों ने थाने में आग लगा दिया, जिसमें कई पुलिसकर्मी घायल हो गए और कुछ की मौत हो गई थी। तो गांधी जी इससे बहुत दुखी हुए और उन्होंने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, खुदाई खिदमतगार की स्थापना किसने किया था? तो खुदाई खिदमतगार की स्थापना बता दो किसने किया? खान अब्दुल गफ्फार खान ने। भैया ख से खुदाई, ख से खान, ख से खुदाई, ख से खान, ठीक है, याद रखिएगा, खान अब्दुल गफ्फार खान। वंदे मातरम गीत के रचयिता कौन थे? वंदे मातरम गीत की रचना किसने किया था? सही जवाब देख लो इसका, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने। वंदे मातरम गीत की रचना किसने किया था? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने। चलिए इसके ट्रिक को बताते हैं हम लोग। देखो वंदे मातरम, भैया हमें अपने प्रेम, भारत माता से प्रेम है और इसके लिए हम अंग्रेजों के ऊपर बम भी मार सकते हैं। क्या मार सकते हैं? बम भी मार सकते हैं। और सुभाष, भगत सिंह ने भी ऐसा किया था, असेंबली में बम फेंका था। तो बंकिम चंद्र, बम से बंकिम चंद्र याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, गीतांजलि किसकी रचना है? तो गीतांजलि के जो रचनाकार हैं वो हो जाएंगे रविंद्रनाथ टैगोर। गीतांजलि के रचनाकार कौन हो जाएंगे? रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा ना, यहाँ पर है गीतांजलि, गीतांजलि से हो जाएगा अंजलि। अंजलि जब तुम टैगोर के पास फंस जाओ, टैगोर के सामने चली जाओ तो वहाँ पर गीत गा लेना, ठीक है, गीत गा लेना, बच जाओगी गीतांजलि, ठीक है। देखो भाई जो भी अंजलि है बुरा मत मानना, ठीक है, केवल केवल ट्रिक है, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, प्रथम गोल मेज सम्मेलन कहाँ आयोजन हुआ था? तो प्रथम गोल मेज सम्मेलन का आयोजन हुआ था लंदन में, ठीक है बाबू, लंदन में हुआ था 1930 में प्रथम गोल मेज सम्मेलन। भैया गोल गोल गोल, कौन से खेल में गोल होता है? कौन से खेल में गोल होता है बताइए, कौन से खेल में गोल होता है? तो फुटबॉल <laughs> खेल में गोल होता है ना। गोल मेज सम्मेलन कब हुआ था? तो लंदन में हुआ था, याद रखिएगा।
और लंदन में हुआ था। गोल में क्या होता है? फुटबॉल। फुटबॉल को देखते हो ना लोग सब दनादन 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 मारते रहते हैं फुटबॉल को, कोई इधर से मार रहा है, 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 तो दनादन मारते हैं और दनादन दन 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 से लंदन याद हो जाएगा आपको। नेक्स्ट चलते हैं, गदर पार्टी की स्थापना किसने किया था? तो गदर पार्टी की स्थापना किया था लाला हरदयाल ने। किसने किया था भाई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गदर पार्टी की स्थापना किसने की थी? लाला हरदयाल ने किया था भाई। अब देखो भाई, गदर का मतलब होता है तूफान मचा देना, पागलपन, गदर ला देना, उठा पटक करना, मार पीट करना, पूरा गदर कर देना। और लेकिन यहाँ हर दयाल में दयाल आ गया, दयाल से हो जाता है आपका दयालु, और ये इसका ऑपोजिट हो जाएगा गदर का, ठीक है। तो बिल्कुल याद रखना, याद रहेगा, बस दो तीन दिन की बात है भैया, उसके बाद तो आप लोग एग्जाम में, उसके बाद तो आ, आसानी से आप लोग एग्जाम पास कर जाओगे। नेक्स्ट देखो क्या है, पहले तुम मनुष्य हो उसके बाद किसी देश के नागरिक या अन्य कुछ, ये कथन किसका है बता दो जल्दी सा। पहले तुम मनुष्य हो बाद में किसी देश के नागरिक हो, ये कथन किसका था? तो रूसो का कथन था। किसका कथन था भैया? रूसो का कथन था कि तुम पहले देश के नागरिक हो, उसके बाद पहले तुम मनुष्य हो, फिर जो है किसी देश के नागरिक हो। तो भैया मनुष्य का जो काम होता है ना, ये मनुष्य, इसे ऐसा हम क्यों बोलते हैं? देखो नागरिक जो देश का होगा ना, वो देश से कभी रूसेगा नहीं, ठीक है, लेकिन फिर भी देश से रूस जाता है। क्यों रूस जाता है भैया? ये सरकार खराब है, ये सरकार ऐसी है, वो सरकार वैसी है, ये हर बार क्या करता है, रूस जाता है। तो रूसने की जो प्रवृत्ति है, रूसने का जो ये आ, मतलब कि ये जो फंडा है, ये सिर्फ मनुष्य में होता है। किसमें होता है? मनुष्य में। जानवर को कभी देखे हो रूसते हुआ? नहीं रूसेगा, वो अपना खाएगा पिएगा मस्त रहेगा, ठीक है। लेकिन देश के नागरिक हो, ठीक है, तुम पहले मनुष्य हो बाद में किसी देश के नागरिक हो, ये कथन किसका हो गया? रूसो का हो गया। क्योंकि मनुष्य में ये प्रवृत्ति है रूसने का, वो आपसे क्या, हमसे क्या, वो देश के प्रधानमंत्री से भी रूसा हुआ होगा, ठीक है। बहुत सा बुराई सुनते होगे, मोदी ऐसे है, मोदी वैसे है, ठीक है, बोलता है ना। चलो नेक्स्ट सवाल पर देखो, मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है किंतु वो सर्वत्र बंधनों में जकड़ा हुआ है, ये कथन किसका है? मनुष्य स्वतंत्र पैदा होगा लेकिन वो सर्वत्र बंधनों में जकड़ा हुआ रहेगा, ये कथन किसका है? तो ये कथन भी आपका रूसो का हो जाएगा, ठीक है भैया। बंधनों में जकड़ा हुआ रहता है, तो आप देखिए मनुष्य जो है ना वो एकदम रूसा रूसा रहता है, उदास उदास रहता है। क्यों? क्योंकि वो कई सारे बंधनों में जकड़ा हुआ रहता है। कभी उसको अपने इसकी याद आती, कभी उसकी याद आती, कभी ये बंधन है, कभी वो बंधन है, ठीक है, याद रखना इसको। नेक्स्ट सवाल देखिए, दी स्पिरिट ऑफ लॉ नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो द स्पिरिट ऑफ लॉ नामक पुस्तक का लेखक का नाम बता दीजिए। सही जवाब हो जाएगा आपका मॉन्टेस्क्यू। क्या हो जाएगा भैया? मॉन्टेस्क्यू हो जाएगा। पिछले साल ये सवाल आया था, याद रखिएगा, पिछले साल ये सवाल आया था, ध्यान रखिएगा इसका आप लोग, ठीक है भैया। नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल है हमारा, विश्वकोश नामक ग्रंथ की रचना किसने किया था? तो विश्वकोश नामक ग्रंथ की रचना किया था किसने, बता दो? दिद्रो ने। किसने किया था? दिद्रो ने। विश्वकोश, कोश का मतलब होता है माल पानी, पैसा, रुपया, धन। तो भैया विश्वकोश, विश्व में धन वही लुटाता है जिसके पास दिल होता है, बे-, बेकार में लोग नहीं लुटाएंगे, ठीक है। तो जिसके पास भैया दिल है वही लुटाएगा, और किसको फुर्सत है, किसके पास इतना पैसा है जो लुटाएगा, तो ठीक है। दिल से आपको दिद्रो याद रखना है, दिल से क्या होता है, दिद्रो याद रखना। और भैया दिल से इस वीडियो को लाइक भी कर देना और दिल से एक प्यारा सा कमेंट भी कर देना। तो मिलते हैं हम लोग अपने अगले पार्ट में जल्द ही।
वीडियो अच्छा लगा है तो like and share and subscribe. Thank you. जय हिंद, जय भारत।